हेलो डियर स्टूडेंट, जय हिंद, जय राजधानी। मैं Dr. Ramesh Yadav, Rajdhani education group Pachkodiya Jobner Jaipur से स्वागत करता हूं आप सभी का। Very important class, this is class for weed. Ji students, we are in the weed class. Welcome to all of you. सभी को नमस्कार, सभी को सत श्री अकाल, सभी को सब्बा खैर, सभी को जय राजधानी। Welcome to all of you. Let's start without wasting a moment. ये शुरू भाई, ये मानस प्रताप सिंह जी, थोड़ा ये क्या चल रहा है, लेट्स स्टार्ट हो गया। हम लोग क्लासिफिकेशन पढ़ रहे थे भाई। क्लासिफिकेशन में हम लोग आठ टाइप के क्लासिफिकेशन कर चुके, आठ प्रकार के। हाँ जी स्टूडेंट्स, हमने ना आठ क्लासिफिकेशन पूरे कर लिए। Eight classifications, how many? Eight. Now we are on the classification number nine, और नाइन है प्रकाश संश्लेषण में बनने वाले उत्पाद के आधार पे। प्रकाश संश्लेषण में कौन सा प्रोडक्ट बन रहा है, राइट है भाई। बेटा पर्सनल क्वेश्चन की जगह यहां पर नहीं है, अगर आपको बुक नहीं पहुंचे तो यहां से पहुंचेगी भी नहीं। बेटा आप मुझे समझदार बच्चे लग रहे हैं नाम से, यहां प्लीज पर्सनल कमेंट नहीं करना। फोन दे रखा है, व्हाट्सएप नंबर दे रखे हैं, डोंट कमेंट पर्सनली, ठीक है बेटा प्लीज। जो आए हैं ना उनको तो फिर भी चलो कोई नहीं, लेकिन जिनकी नहीं आई ना उनके लिए हमने नंबर दे रखे, स्लिप मंगवा ले, वो स्लिप मंगवा ले बेटा, उससे स्लिप से ट्रैक कर ले, यहां पे लिखने से कोई फायदा नहीं होगा, राइट है। चलिए हो गया, चलिए बेटा we are on the number nine, that is प्रकाश संश्लेषण में बनने वाले उत्पाद के आधार पर। और यह है पहला सी थ्री। सी थ्री आपको पता है सी थ्री प्लांट किसे कहते हैं, जिनमें प्रकाश संश्लेषण का, प्रकाश संश्लेषण का पहला स्थायी यौगिक तीन कार्बन वाला पीजीए बनता है भाई। तो ऐसे खरपतवार या ऐसे पौधे कह दो, एक ही तो बात है, ऐसे पौधे या ऐसे खरपतवार जिनमें पहला प्रकाश संश्लेषण का पहला स्थायी यौगिक, प्रकाशन का पहला स्थायी यौगिक तीन कार्बन वाला होता है, जिसको कहते हैं पीजीए। बेटा पेन का गया पीजीए, तो जिसमें बनता हो पीजीए कहलाता है फॉस्फोग्लिसरिक एसिड, पीजीए, राइट है। हाँ तीन कार्बन का पीजीए वैसे भी आता है भाई, प्रकाश में हम तो लोग तो पढ़ते ही रहते हैं इसको कि प्रकाश संश्लेषण का पहला स्थायी यौगिक जिसमें तीन कार्बन का यौगिक बनता है, थ्री मतलब पीजीए बोले तो फॉस्फोग्लिसरिक एसिड भाई, फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। और फॉस्फोग्लिसरिक एसिड को शॉर्ट में क्या बोलते हैं, पीजीए। मतलब आप भी पीजीए, औरों को भी पिलाइए, मतलब ऐसा नहीं करना, पीना नहीं है पिलाना नहीं है, मतलब पीजीए फॉस्फोग्लिसरिक एसिड। अब कौन कौन से जो सी थ्री में आते हैं, तो देखो आपको मैं बता दूं ज्यादातर ना सी थ्री में आते हैं, सी फोर गिने चुने होते हैं, सी थ्री ज्यादातर सी थ्री होते हैं। अब कौन कौन से आते हैं, जैसे आपका फेलेरिस माइनर हो गया, भाई खूब आते हैं ना, ये तो कुछ दो तीन एग्जाम्पल है। आपका इकाइनोक्लोवा क्रेसिपस जिसको जंगली धान कह रहे हैं वो हो गया भाई, फेलेरिस माइनर गेहूं सा हो गया, फेलेरिस माइनस क्या, फेलेरिस माइनर क्या हो गया, गेहूं सा, गेहूं का मामा, गुल्ली डंडा, C three. Echinochloa chrysippus C three. Phyllanthus niruri जिसको आप हजार दाना कह रहे थे, जिसको आप हजार दाना कह रहे थे, वो भी इसी में आ रहा है। एविना फेटुआ, चिनोपोडियम, तो ये तो मैंने केवल एग्जाम्पल दिए हैं, बहुत सारे आते हैं इसमें, बहुत आते हैं। सी फोर में गिने चुने आते हैं, सी फोर में गिने चुने आते हैं। चिनोपोडियम तो जानने लग गए आप, Chenopodium morel, Chenopodium album, Chenopodium album होता है बथुआ, चिनोपोडियम मुरेल होता है खरतुआ, एविना फेटा, फेटुआ आप जानते ही है, वो रब आपकी जई है, जंगली जई है। तो ये हो गए सी थ्री खरपतवार प्रकाशन में बनने वाले उत्पाद के आधार पे। इज इट क्लियर भाई सभी का, सारे बच्चों का क्लियर हो गया क्या? आगे बढ़ जाते हैं। Now we are on the next C four हो गया। सी फोर, सी फोर वो वाले खरपतवार होंगे दोस्त जिनका पहला स्थायी यौगिक, प्रकाश संश्लेषण का पहला स्थायी यौगिक चार कार्बन का यौगिक बनता है, चार कार्बन का यौगिक बनता है और उसका नाम होता है ओ ए, ओ ए, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड। जिसमें चार कार्बन का यौगिक बनता है वो यौगिक होता है ऑक्स। ये आने चाहिए वैसे भी एग्जाम में, वैसे भी आ सकते हैं, जरूरी नहीं है खरपतवारों में आए, जरूरी नहीं है किसी क्रॉप में भी क्वेश्चन आ सकता है कि भैया ये जो आपका धान है इसमें ना प्रकाशन का पहला स्थायी यौगिक कौन सा बनता है। तो अगर आपको आता है कि हाँ सी थ्री है मेरा धान, हाँ सी थ्री है मेरा धान, इट मीन्स उसके अंदर पीजीए बनेगा। हाँ सी फोर है मेरा कोई भी पौधा तो उसमें ओ ए ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बनता है। इज इट क्लियर? सभी क्लियर हो रहा है भाई? चलिए बेटा आगे बढ़ जाते हैं। अब लेते हैं कौन कौन से एग्जाम्पल आते हैं, तो ये एग्जाम्पल ही याद करने हैं। जैसे आपका मोथा, साइप्रस रोटंडस। कोई बताएगा मुझे सी फोर चक्र की खोज कौन से पौधे में हुई थी? Where it it was discovered, do you know? C four cycle का डिस्कवरी है ना, डिस्कवरी किस वाले प्लांट पे हुई थी, कौन सा है? क्रॉप्स में, मे बी जरूरी नहीं video crops. Hmm, C four, C four, yes, sugar cane. कहां पर हुई थी बेटा? ना ना ना, मक्का पे नहीं हुई थी बेटा, शुगर केन पे हुई थी, गन्ने पे। दो वैज्ञानिक थे, एक का नाम हैच था, एक का नाम स्लेक था। दोनों वैज्ञानिकों ने इसको डिस्कवर किया, हैच और स्लेक।
अरे भाई sugar cane, sugar cane, sugar cane, sugar cane, sugar cane, sugar cane, गन्ने पे हुई थी। और मक्का भी आता है, मक्का इसका बहुत अच्छे वाला एग्जाम्पल है, मक्का इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, बहुत इंपॉर्टेंट वाला एग्जाम्पल है। तो ये शुगर केन पे डिस्कवर हुआ था, लेकिन यहां तो हम तो वीड पढ़ रहे हैं भाई। तो साइप्रस रोटंडस जिसको आप मोथा कहते हैं, साइनोडोन डेक्टाइलोन जिसे आप दूब घास कहते हैं, साइनोडोन डेक्टाइलोन, एमरेंथस स्पीसीज जिसको आप चौलाई कहते हैं। ये तीन जरूर याद करना, सी थ्री के बिल्कुल याद मत करना, क्योंकि सी थ्री तो बाकी सारे के सारे ही होते, हाँ, सारे के सारे होते, हाँ, हो गया। तो भैया बधाई हो आपको फिर एक बार क्लासिफिकेशन नो को आ, अभी एक और, एक और है, अभी तो एक और होते हैं ना, C three C four C M, sorry C A M, crassulacean acid metabolism. Crassulacean acid metabolism भी जस्ट लाइक सी फोर होता है बेटा, सी फोर की तरह होता है, बट वो सकुलेंट्स में होता है। वो तो जो मांसल पौधे होते हैं ना, मांसल रेगिस्तानी पौधे जिनके अंदर रात में खुलते हैं दिन में बंद रहते हैं, उनमें होता है भाई। तो C A M, C A M का पूरा नाम क्या होता है? क्रूसिलेशन एसिड मेटाबॉलिज्म। मन सी ए एम बता दो तो फिर क्या बता रहे हैं? Crassulacean, crassulacean acid, acid metabolism, metabolism, crassulacean acid metabolism. C three बोला जी पीजीए बना करे है, पहलो प्रकाश संश्लेषण को स्थायी यौगिक, पहला फोटोसिंथेसिस का स्टेबल प्रोडक्ट पीजीए। फिर सी फोर फोटोसिंथेसिस का पहला या फर्स्ट स्टेबल प्रोडक्ट होता है ओए। इधर भी ओए की तरह सेम टू सेम वही चलता है, लेकिन ये मांसल पौधों में होता है, रेगिस्तानी पौधों में होता है, जिनके अंदर रात में खुलते हैं स्टोमेटा, रात में ओपनिंग होती है, दिन में बंद रहते हैं, राइट है। तो ये इसके एग्जाम्पल है ये वाले मन केम प्लांट्स, इनको बोलते हैं केम चो, ये वाला कोनिजा न्यूटेंस, कोनिजा न्यूटेंस, कोनिजा न्यूटेंस। एक और है, दो है यहां पर, हालांकि एक ही नाम लिखने में रह गया। एक और है कोलोकेसिया स्पीसीज, कोलोकेसिया स्पीसीज। बाकी तो नागफणी भी है, बाई की कसम नागफणी भी होती है, और भी कई खरपतवार होते हैं जो मांसल टाइप के होते हैं, सकुलेंट्स होते हैं। तो दो आपके बीच आ गए, कोनिजा न्यूटेंस, कोलोकेसिया स्पीसीज। ये वो वाले पौधे हैं जिनके अंदर C A M crassulacean acid metabolism वाली एक्टिविटी होती है, प्रकाशन का जस्ट लाइक सी फोर होता है बट सकुलेंट्स में होता है। मैं समझता हूं शायद यहां तक आप मस्त क्लियर कर चुके हैं। अब हम चलते हैं नंबर टेन और दसवां नंबर का क्लासिफिकेशन, मतलब क्लासिफिकेशन पे क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन पे क्लासिफिकेशन आ रहे हैं। तो we are on the tenth classification, that will be soil pH के आधार पे, on the basis of soil pH. अम्लीय मृदा में उगने वाले हैं, क्षारीय मृदा में उगने वाले हैं, ऐसे। तो पहले है एसिडोफाइल, या तो उनको कहते हैं एसिडोफाइल। ये भाई थोड़ा सा टेंथ नंबर की हेडिंग है, है ना बेटा। और यहां पर हो गया एसिडोफाइल, एसिडो बोले तो अम्लीय, तो एसिडिक सॉइल में उगने वाले, और इसका एग्जाम्पल है Rumex acetosella, Rumex acidosella, acido sorry acetosella. भाई एसिडिक में उगने वाला रोमेक्स एसिटोसेला। अब लेते हैं बेसोफाइल, बेसिक बोले तो क्षारीय मृदा में उगने वाले, लवणीय मृदा में उगने वाले, लवणीय क्षारीय में उगने वाले। अब आ गया बेसोफाइल या लवणीय क्षारीय मृदा में उगने वाले। एग्जाम्पल आपके बीच में, एग्जाम्पल है आपके बीच में टेराक्साकम स्पीसीज, अम्लीय में उगने वाला रोमेक्स एसिटोसेला, लवणीय क्षारीय में उगने वाला खूब होते हैं वैसे और भी होते हैं, ये तो छोटा छोटा एक एग्जाम्पल है टेराक्साकम स्पीसीज। क्लियर, मस्त है, शानदार। भाई अम्लीय में उगने वाले, क्षारीय में, लवणीय क्षारीय में उगने वाले। चलिए फोटो दिखा देते हैं। ले भाई, this is Rumex acetosella, this is Taraxacum species, species, species. हो गया भाई, क्या समझ में आ, मतलब इजी तो पढ़ा है। अम्लीय मृदा में उगने वाले को एसिडोफाइल कहते हैं, एसिड वाली सॉइल में उगेगा तो एसिडोफाइल, बेसिक में उगेगा, क्षारीय में उगेगा, लवणीय में उगेगा तो बेसोफाइल। एग्जाम्पल तो याद करने पड़ेंगे आपको, रूमेक्स एसिटोफेला और दूसरा हो गया टेराक्साकम स्पीसीज। सिंपल। अब लेते हैं न्यूट्रोफाइल, जो उदासीन मिट्टी में उगते हैं उनको बोलते हैं न्यूट्रोफाइल। न्यूट्रोफाइल न्यूट्रल में उगने वाले, you can say it neutral soil weed या weed of the neutral soil. हाँ भाई, उदासीन मृदा में उगने वाले यूं कह दो। और इसका भी एक एग्जांपल ले लो भैया, एकेलिफा इंडिका, एकेलिफा इंडिका, एकेलिफा इंडिका, एकेलिफा इंडिका, एकेलिफा इंडिका, एकेलिफा इंडिका। दिखाऊं, हाँ लो भाई देखो, मन एकेलिफा दिखा दो, न्यूट्रल सॉइल में उगा दो, न्यूट्रल सॉइल में उगा दो, न्यूट्रल सॉइल में उगा। हो गया, हो गया न्यूट्रोफाइल, हो गया न्यूट्रोफाइल, हो गया। अब आ गए हम क्लासिफिकेशन नंबर 11। अरे बाप रे बाप, किन्ने क्लासिफिकेशन है, इनने किन्ने क्लासिफिकेशन है, तो आपकी जानकारी के लिए बता दूं लास्ट है। अच्छा लास्ट है फिर तो चल जाएगा। लास्ट क्लासिफिकेशन है और वो है nature of the stem, based on the nature of the stem, तने की प्रकृति के आधार पे नेचर ऑफ द स्टेम, मतलब तना हार्ड है या तना मुलायम है, ऐसे आएंगे। लास्ट आ गया भाई, बधाई हो आपको, लास्ट आ गया, और वो है based on the nature of the stem. सबसे पहले वुडी वुडी रे जिनके तने होवे हार्ड रे, ठीक है बेटा, जिनके तने होते हार्ड, तो ज्यादातर ये मिलेंगी झाड़ियां टाइप के जो आते हैं ना, जिनको मतलब कभी आप तने को तोड़ेंगे नहीं गड़ाक आवाज आएगी, खट। कभी तोड़ेंगे ना वुडी उसको बोलते हैं जिनको तोड़ने पे खड़ाक आवाज निकलती है, राइट है, सही है। तो देखो बहुवर्षीय झाड़ियां मतलब जो पेरेनियल श्रब्स, श्रब्स होती है, लाइक लेंटाना कैमरा, लाइक है लेंटाना कैमरा, ठीक है भाई। अच्छा हिंदी समझ में नहीं आती, I, I will use more English, okay. तो पेरेनियल श्रब्स हो गई भैया ये, these are the perennial shrubs, Lantana camara, Prosopis juliflora. भाई प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा तो जानते होंगे आप, बबूल बबूल बुड़िक टूट जाते हैं ना, राइट है। अब लेते हैं इसके, मुझे दिखाओ जी लेंटाना कैमरा, लो भाई ए लेंटाना कैमरा, सुंदर सुंदर फूल है, ए प्रोसोपिस जूलीफ्लोरा, बबूल भी और भी हो सकते हैं ना, खूब सारी बबूल, जैसे आपकी बेर की झाड़ी है, कड़ाक टूट जाती है, उसके अंदर वुड, वुड होता है बेटा, वुड होता है। तो woody weeds, Lantana camara, Prosopis juliflora, दोनों आग, और भी है भाई, मैंने है ना खूब सारे होते हैं, ए लॉट ऑफ, राइट है, ए लॉट ऑफ। चलिए और चलते हैं, अब पकड़ते हैं जो आधी, जिनमें आधी लकड़ी है, मतलब थोड़ा सा मुलायम भी है, थोड़ा सा हार्ड भी है, ठीक है भाई। चलिए भाई, पूरा भोकाल मतलब और क्या सर का भी पूरा भोकाल है। व्हाट इज भोकाल? <laughs> भोकाल। चलिए भाई, तो ये आ गया सेमी वुडी weeds, यानी अर्ध काष्ठीय खरपतवार, यानी कि आधा तो मुलायम आधा हार्ड होता है ना भाई, दोनों के बीच का हो गया। एक तो मुलायम होते हैं, देखो मुलायम तो आप जानते होंगे, साग या हर्ब्स होते हैं, आप उनको ना स्टेम को ऐसे मोड़ेंगे यूं तो बेचारे मुड़ जाते हैं भाई, आपने ऐसे करके उसको मोड़ा, मुड़ जाते हैं, छोड़ते हैं ऑटोमेटिक सीधे हो जाते हैं। फिर पूछते हो रहे अंतल अंतल और मोड़ोगे या मैं फिर अपने आप को फ्री समझूं, ऐसे नहीं होते भाई। अंतल अंतल अगर आपको आप और मोड़े तो फिर मैं वैसे देख लूं, नहीं तो फिर मैं है ना ऐसे करूं मोड़ के देखूं। हाँ भाई, तो ये सेमी वुडी weeds है बेटा। पर्सनल कमेंट प्लीज ना करे, बुक नहीं आई या कब आएगी, यहां पर कैसे जवाब मिलेगा चलती क्लास में मेरे भाई यार, समझ थोड़ा सा, अच्छा बच्चा है बेटा, आएगी किसी की भी नहीं रहेगी, एक आध दिन किसी का लेट हो सकता है, वो आपकी भी कमी हो सकती है कि एड्रेस परफेक्ट नहीं लिखा हो, या आपके जो पोस्ट में है ना उसकी भी कमी हो सकती है। ऐसे मत करो बेटा यार, आप अच्छे बच्चे हो, ऐसे कि यहाँ पर्सनल कमेंट आपको पता है कभी आज तक किसी का जवाब दिया गया तो फिर क्यों करते हो बेटा, क्यों करते हो, क्यों अपना उल्टी इमेज खराब कराते हो बच्चों में, क्यों करते हो बेटा, मत करो बेटा, पढ़ाई पे फोकस करो, आ जाएगी वो, आज नहीं तो कल आ जाएगी।
हाँ भाई, हम्म, तो अर्धकाष्ठीय कौन से हो गए? जो आधे लकड़ी वाले, like this one Croton sparsiflorus, Croton sparsiflorus, Croton sparsiflorus. अब ले लो जिनके तने बिल्कुल मुलायम पड़े हैं भाई, हो गया क्रोटॉन स्पार्सीफ्लोरस, क्रोटॉन स्पार्सीफ्लोरस सॉफ्ट होते, वो मीडियम मतलब semi hard, semi woody, right. चलो भाई अब लेते हैं शाकीय। शाकीय बोले तो जिनके तने शाखाएं एकदम मुलायम होती है। अभी मैंने कहा ना अंतल और थोड़ी मोड़ोगे वो वाले, है ना भाई, जिनके तने मुलायम होते हैं, शाखा मुलायम होते हैं, उनको बोलते हैं हर्ब वीड। क्या बोलेंगे उसको? हर्ब वीड। हो गया पूरा, तो बधाई हो, बधाई हो। आज बेसिक खरपतवार का चैप्टर खत्म हो जाता है। अब हम पीछे पड़ेंगे इनको कंट्रोल करने के लिए, सब कुछ दाव पे लगा देंगे, लेकिन कुछ भी करके इसको कंट्रोल करेंगे। तो our new topic is weed control, weed control, weed control. सबसे पहले principles of weed control, principles of weed control, principles, principles of weed control. ठीक है बेटा, अगर देखो मैंने आपको कुछ बताया था कि अगर कोई एनुअल है, एनुअल मतलब एक वर्षीय वीड है, तो एक वर्षीय वीड को मैंने बताया था अगर वो बीजों से ही फैल रहा है, उसका जो प्रोपोगेशन है बीजों से हो रहा है, तो आप क्या कर सकते हैं, आप क्या कर सकते हैं, आप ना उसको बीज बनने से पहले ही डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, उसको नष्ट कर सकते हैं। अगर कोई बाइनियल वीड है, एनुअल है और उसका हाँ कंट्रोल चालू हो गया, एनुअल है, बीज से प्रोपोगेशन कर रहा है, तो बीज बनने से पहले डिस्ट्रॉय कर दो। अगर बाइनियल है मींस द्विवर्षीय है, तो पहले बाइनियल कौन से होते हैं, जो पहले साल में वानस्पतिक वृद्धि करते हैं, पहले साल में वेजिटेटिव ग्रोथ करते हैं, और दूसरे साल में उनके ना बीज आते हैं। तो उन द्विवर्षीय खरपतवारों को क्या करें आप, उनको पहले साल में क्या कर दे भाई, पहले साल में तो केवल ग्रोथ करेंगे, grow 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 grow. तो पहले साल में जब वो ग्रोथ कर रहे हैं ना, वानस्पतिक वृद्धि कर रहे हैं, वेजिटे-, वेजिटेटिव ग्रोथ कर रहे हैं, तो क्यों ना खेत की गहरी जुताई करके, दोबारा सुनना ये बेसिक कंसेप्ट है। अगर एनुअल है, एक वर्षीय है, बीज से फैल रहा है, तो बीज बनने से पहले डिस्ट्रॉय कर दो, नष्ट कर दो। अगर द्विवर्षीय बाइनियल है, बाइनियल है तो बाइनियल की क्या विशेषता होती है, बाइनियल या द्विवर्षीय क्या होते हैं, पहले साल में वानस्पतिक वृद्धि करते हैं, दूसरे साल में बीज पैदा करते हैं बेटा, ठीक है। तो बाइनियल को जिस साल वो पहले साल में वानस्पतिक वृद्धि कर रहा है ना, वेजिटेटिव ग्रोथ, उसी साल कर दो खेत की जुताई, जुताई, वो कर दो गहरी जुताई। तो बाइनियल weeds को पहले साल में जब वो वेजिटेटिव ग्रोथ कर रहे हैं तो खेत की जुताई करके नष्ट कर दो ना बाबा, कर दो ना बाबा, कर दो ना बाबा, कर दो भाई।
कर दो। कितने बच्चों को कंसेप्ट क्लियर हो गया? एक वर्षीय को कैसे मारोगे, द्विवर्षीय को कैसे नष्ट करोगे, कैसे डिस्ट्रॉय करोगे? This is the basic principle. Now let's move on the next point, weed management. Weed management, weed management में पहला है preventive method. Preventive method, preventive, preventive का मतलब जाने से रोकना कि मेरे खेत में वीड आए ना, उसके लिए मैं क्या क्या कर सकता हूं, राइट है। मेरे खेत में वीड आए ही ना। भाई ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि जो weeds होते हैं, खरपतवार होते हैं, उनको नए एरिया में जाने से रोकना कहलाता है प्रिवेंटिव मेथड। खरपतवार को एक एरिया से दूसरे एरिया में जाने से रोकना कहलाता है, वो कहलाता है प्रिवेंटिव मेथड। देखो देखिए प्रिवेंटिव मेथड, तो खरपतवारों को नए क्षेत्रों में जाने से रोकना कहलाता है प्रिवेंटिव मेथड, निरोधात्मक उपाय। ये अच्छा वर्ड भी नहीं है ना, कोई एग्जाम में आना है, आप तो प्रिवेंटिव मेथड पे ही पूरा फोकस। क्वेश्चन है ये, ये क्वेश्चन है, हाँ एग्जाम में आता है। नहीं नहीं एग्जाम में नहीं आता, एग्जाम देके बाहर जब बैठे होते हैं ना ठेले पे आता है। अबे एग्जाम में आता है कि खरपतवारों को एक खेत से दूसरे खेत में जाने से, एक एरिया से दूसरे एरिया में जाने से रोकने, रोकना कहलाता है प्रिवेंटिव मेथड, है ना भाई। इसके लिए जो भी कर सकते हैं, मतलब आप ना बीजों की साफ सफाई रख के ले जाओ, आप जो भी आपकी सीड ड्रिल है, बीज की बुआई करने का यंत्र, उनको साफ करो, कुछ भी करने का, लेकिन एक जगह से दूसरी जगह पर जाने से रोकने का, राइट है। अब एक जो है ना, एक, एक, एक एक्ट बना हुआ, सीड एक्ट, सीड एक्ट बना हुआ बेटा। वो सीड एक्ट कहता है कि बीजों में 0.1% से ज्यादा इंप्योरिटीज नहीं होनी चाहिए। सीड एक्ट क्या कहता है? 0.1% से। एग्जाम में आने वाला वेरी मोस्ट क्वेश्चन है ये भी कि भैया सीड एक्ट के अनुसार, सीड एक्ट के अनुसार कितना हो सकता है ज्यादा से ज्यादा अशुद्धियां बीजों में, तो answer will be 0.1%, 0.1%, 0.1%। Answer will be 0.1%। 0.1% से ज्यादा कभी भी अशुद्धियां बीज में नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए, नहीं होनी चाहिए। तो ये हो गया प्रिवेंटिव मेथड। अब आ गया इरेडिकेशन। फिर एक वर्ड आ रहा है इरेडिकेशन। इरेडिकेशन का मतलब होता है जड़ से ही खत्म कर देना। हिंदी में कहते हैं खरपतवारों का उन्मूलन या उन्मूलन, हिंदी विच उन्मूलन, उन्मूलन, ठीक है भाई, उन्मूलन। और उन्मूलन का मतलब इसमें देखो एक शब्द आ रहा मूल, मूल बोले तो जड़ से, तो जड़ से रे समाप्त कर दो, जड़ से रे इरेडिकेशन है। इरेड, हाँ ये और भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में आता है। इरेडिकेशन याद करना, लेकिन हिंदी मत करना बेटा, उन्मूलन मत करना। हालांकि इसके समझ में आने के लिए उन्मूलन अच्छा वर्ड है कि मूल से ही खत्म कर दिया। तो इरेडिकेशन ऑफ वीड, किसी क्षेत्र विशेष में खरपतवार को, उसको पैदा करने वाले बीज को और या फिर उसके वानस्पतिक भागों को जड़ा मूल सुई खत्म कर देवे। डू यू नो जड़ा मूल सुई खत्म कर देवे मतलब उसका कुछ भी नहीं बचे, ना उसकी जड़ रहे, ना उसके बीज रहे, ना उसका कोई वानस्पतिक भाग रहे, ताकि जिंदगी में दोबारा वो फैले ना। देखो देखो किसी क्षेत्र विशेष में, मतलब किसी एरिया में खरपतवार को, बीज को, नाम ही क्या है ए बाबा, नाम खुद ही कह रहा है ना, उन्मूलन, यानी कि मूल जड़ा मूल सुई खत्म, मतलब जड़ से ही खत्म। तो उन्मूलन का मतलब कुछ भी ना बचे, ना खरपतवार बचे, ना बीज बचे, ना वानस्पतिक भाग बचे। ठीक है, राइट। हाँ इंग्लिश में आएंगे, इंग्लिश तो सीखनी पड़ेगी बेटा। इसके लिए क्या क्या कर सकते हैं भाई, जो भी करना चाहो आप, मतलब कई बार तो बहुत गहरी जुताई कर देते हैं, कई बार ना उसको हाँ छोड़ देते हैं गर्म करके, उसको गर्मियों में खुला छोड़ देते हैं, एटसेट्रा, ऐसे करते रहते हैं, राइट है। चलिए भाई, ज्यादा बढ़िया होता है ये छोटे क्षेत्रों के लिए, बड़े में तो बहुत दिक्कत आती है, है ना। तो छोटे क्षेत्रों के लिए बहुत अच्छा है इरेडिकेशन। ज्यादा इंपॉर्टेंट वाले जो पार्ट है, जैसे ग्रीन हाउस, ग्रीन हाउस के लिए बहुत अच्छा है। सजावटी पौधे के लिए बहुत महंगे आते हैं सजावटी पौधे, <coughs> उनके लिए बहुत अच्छा है इरेडिकेशन। क्यारियों के लिए बहुत अच्छा है, है ना, गहरी जुताई वगैरह, हाँ क्यारियों के लिए बढ़िया है। कंटेनर्स में बहुत अच्छा है। तो छोटे एरिया में ज्यादा सक्सेस है। आपका एरिया अगर बहुत बड़ा है तो दिक्कत आवेगी रा बापू, दिक्कत है आवेगी, नहीं हो पाएगा। लेकिन छोटे एरिया में आप ऐसा कर सकते हो, मे बी आप, है ना, हाँ ज्यादा जो इंपॉर्टेंट वाले पार्ट्स है like green house, green house जानते होंगे, जहां मतलब एक विशेष ज्यादा इंपॉर्टेंट पौधे होते हैं, उनको एक निश्चित एरिया में एक निश्चित टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए कांच का घर बना देते हैं, कांच का घर जिसके अंदर फिक्स रहता है टेम्परेचर वगैरह, तो उसमें ले सकते हैं। क्यारी वगैरह में, छोटी क्यारियों में या थोड़ी क्यारियों में ले सकते हैं, कंटेनर्स वगैरह में उगाते हैं वहां पर ले सकते हैं, राइट है। तो this is your eradication. Now we are on the next point, control. क्या करूं, कंट्रोल नहीं होता, वो भी कंट्रोल ही था, बट वो प्रिवेंटिव मतलब जाने से ही रोकना, इरेडिकेशन जड़ से खत्म करना, ऐसे था। अब कंट्रोल एक एक लेंगे। सबसे पहला है मैकेनिकल वीड कंट्रोल, जिसमें मैकेनिकल मतलब मशीनों से, हाथों से, खुरपी से, फावड़े से, या कई आजकल तो मशीनें आ गई भाई बहुत अच्छी अच्छी। तो क्या क्या लेते हैं इसके लिए, देखो खरपतवार नियंत्रण करने के लिए एक तो देखो ये लेते हैं, कौन सा, ड्राई लैंड वीडर।
नाम ही क्या है, नाम ही क्या है भाई? ड्राई लैंड, यानी कि सूखी मिट्टी वाला वीडर बोले तो खरपतवार निकालना, खरपतवार है, वीडर बोले तो खरपतवार निकालने वाला, वीडर बोले तो ड्राई बोले तो सूखी, लैंड बोले तो भूमि, वीडर बोले तो वीड को निकालने वाला। ठीक है भाई, देखो तो खरपतवार नियंत्रण के लिए क्या क्या यूज करते हैं? Dry land weeder. कितनी नमी पे ड्राई लैंड वीडर काम करता है? मिट्टी की 8 से 10% नमी की अवस्था पर। यह है क्वेश्चन बेटा, पर्सनल क्वेश्चन अलाउ नहीं है यहां, आपको एक नंबर टाइप कर देंगे बच्चे, उस पर बात कर लो बेटा। तो खरपतवार नियंत्रण के लिए ड्राई लैंड वीडर यंत्र का यूज करते हैं, लेकिन वो ड्राई लैंड वीडर ना 8 से 10% नमी पर ही काम करता है, याद हो रहा है। ठीक है भाई, और यंत्र बताता हूं आपको जो कंट्रोल करने के काम में ले जाते हैं। आप इसको गूगल सर्च मार सकते हैं, गूगल सर्च मार सकते हैं बेटा। Power rotary weeder, power rotary weeder मतलब ऐसे घूमता रहता है, है ना, और weeds को निकालता रहता है। पावर रोटरी वीडर का यूज करते हैं लाइन में या रो सोइंग क्रॉप्स में, रो सोइंग जिनको कतारों में बोया जाता है लाइन। ये सब के सब क्वेश्चन, अभी क्वेश्चन, हाँ जी ये सब क्वेश्चन है। मतलब ये क्वेश्चन है कि ड्राई लैंड वीडर से वीड निकालते हैं, 100% क्वेश्चन है ये। फिर ये भी इंपॉर्टेंट है कि वो 8-10% नमी पे निकालता है, बिल्कुल ये भी इंपॉर्टेंट है। तो फिर ये भी इंपॉर्टेंट है कि भैया ये जो रोट पावर रोटरी वीडर यंत्र है ये लाइनों में बोई हुई में निकालता है, ये तो और भी ज्यादा मोस्ट है, ये तो और भी ज्यादा मोस्ट है। ठीक है, अब कितनी ज्यादा गैप होना चाहिए पावर रोटरी वीडर चलाने के लिए? 45 सेंटीमीटर से ज्यादा का गैप होना चाहिए। अगर कतार से कतार की दूरी 45 सेंटीमीटर से ज्यादा है, अधिक है, मोर देन 45 सेंटीमीटर है, you can use power rotary weeder, power rotary weeder, power rotary weeder, power rotary weeder, right है भाई। ये कुछ भी तो नहीं है, दो यंत्रों के नाम बताए, एक तो हो गया land weeder, dry land weeder, right है, एक हो गया पावर रोटरी वीडर। ये आपका ना थोड़ी सूखी सूखी मिट्टी में, मतलब ज्यादा नमी में काम नहीं करेगा, 8-10% में करेगा। ये लाइन सोइंग जो कतार में बोई जाती है उसमें काम करेगा। कितनी से ज्यादा दूरी पे काम करेगा ये? 45 सेंटीमीटर से ज्यादा दूरी वाली फसलों में, जिनकी लाइन से लाइन की दूरी मोर देन 45 सेंटीमीटर है, उधर ही सक्सेस है, बाकी सक्सेस है ही ना, बाकी तो सक्सेस है ही ना, राइट है भाई। अब लेते हैं ट्रैक्टर से चलने वाला, ट्रैक्टर चालित वीडिंग कम अर्थिंग अप। एक ट्रैक्टर से चलने का यंत्र भी आता है, इसका नाम ही क्या है? वीडिंग कम अर्थिंग अप यंत्र।
Weeding cum earthing up. What is the weeding? खरपतवार निकालना, weeds को रिमूव करना, वीड को डिस्ट्रॉय करना। What is earthing up? Earthing up कहते हैं मिट्टी चढ़ाना। मिट्टी भी चढ़ा दे, खरपतवार भी निकाल दे, ऐसा कोई यंत्र बता दो जी, उसका नाम है weeding cum earthing up. Weeding cum earthing up, दोनों काम कर देगा ये। दोनों कौन से? खरपतवार निकलवाए लो, मिट्टी भी चढ़वा, मिट्टी भी चढ़ाते हैं ना भाई, गन्ने पे मिट्टी चढ़ाते हैं, आलू पे मिट्टी चढ़ाते हैं, पास में मिट्टी लगा देते हैं, दैट इज अर्थिंग अप। तो दोनों काम करता है, ठीक है बेटा। और इसकी कैपेसिटी भैया बहुत सुपर है, मतलब 61% तक जो है ना ये, हाँ, इसका एफिशिएंसी है 61%, 61% तक ये परफेक्ट है। मतलब जितना करेगा ना 61% तक तो, उसको निकाल, उसकी एफिशिएंसी है, राइट है। इस तरह से निकालते हैं। तीन यंत्र आ गए आपके पास। अच्छा कम क्या है? कम कम कम, व्हाट इज द कम? कम क्या होता है? अरे बेटा गूगल सर्च मार लियो, एक्चुअली इसमें नेट चल नहीं रहा, पहले मैंने डाला नहीं और अब नेट नहीं चल रहा तो दिखेगा नहीं इसमें, इसमें नहीं चल रहा, प्रॉब्लम हो रही कोई। गूगल सर्च मार लियो तीन यंत्र ही तो, फिर भी आपको लगता है कि नहीं तो मैं नेक्स्ट क्लास में कल दिखा दूंगा, ठीक है, तीनों दोबारा दिखा दूंगा। कम क्या होता है? कम का इसकी स्पेलिंग सी ओ एम ई नहीं होता है बेटा, सी यू एम होता है। कम का मतलब होता है के साथ, कम का मतलब होता है के साथ। जैसे कोई आदमी ना टीचर भी है और वही प्रिंसिपल भी है तो उनको बोलते हैं लेक्चरर कम प्रिंसिपल। कोई आदमी प्रोफेसर भी है और हेड भी है, वही किसी डिपार्टमेंट के वही हेड है वही प्रोफेसर है, तो प्रोफेसर कम हेड। तो कम का मतलब होता है के साथ, कम का मतलब होता है के साथ, दोनों काम एक साथ कर रहा है। मुझे लग रहा है शायद ये जो स्लाइड आपके सामने दिख रही है वो आपके लिए काम की है, समझ में आई है आपके एकदम लाइन टू लाइन, राइट है, राइट। अभी एक यंत्र और जो ट्रैक्टर से चलता है, क्या आप समझ पाए भाई? ड्राई लैंड वीडर 8-10% नमी पे काम करता है मिट्टी में। रो टू रो डिस्टेंस 45 सेंटीमीटर से अगर ज्यादा है तो पावर रोटरी वीडर ले सकते हैं गन्ने में, कपास में, टमाटर में। अगर ट्रैक्टर चालित वीडिंग कम अर्थिंग अप है तो इसकी एफिशिएंसी होती है 61%, राइट। अब एक यंत्र और आता है जिसका नाम, वो इससे भी खतरनाक होता है, 61% वाले से भी, उसका नाम होता है ट्रैक्टर चालित मल्टी रो रोटरी वीडर। मल्टी यानी ज्यादा, बहु, मल्टी मींस बहु, रो मींस लाइने कतारे, रोटरी यानी घूमने वाला, और वीडर मींस खरपतवार निकालने वाला। ये ज्यादा शक्तिशाली है उससे, इसकी एफिशिएंसी ज्यादा है। इसकी एफिशिएंसी कितनी होती है? 71%, 71%।
तो ट्रैक्टर से चलने वाला मल्टी बोले तो ज्यादा, रो बोले तो लाइनों में एक साथ एक ज्यादा लाइनों में चलेगा ये, और रोटरी बोले तो घूम घूम के चलने वाला, मशीन घुमाएगी उसको। और रोटरी वीडर है, इसकी एफिशिएंसी होती है 71%। अब ये आपका ना मैकेनिकल में इतना ही है। अब चलेंगे कल्चरल कंट्रोल, मतलब किशोरी कुछ ऐसा इंतजाम हो जाए कि खरपतवार निकालने के लिए खेती वाली क्रियाओं से ही काम हो जाए, मतलब खेती वाली क्रियाओं से हो जाए काम, कुछ और नहीं करना पड़े, कोई मशीन नहीं लानी पड़े, कोई ना केमिकल्स नहीं डालने पड़े, कुछ भी नहीं करना पड़े, केवल खेती वालों से ही काम चल जाए। उसको खेती वाली जो क्रियाओं से करते हैं ना उसको बोलते हैं cultural, cultural control, cultural control. एक तो फसल चक्र से करते हैं ना भाई, फसल चक्र से नहीं करते, फसल चक्र से करते हैं बापू। अगर आपके यहां गेहूं सा ज्यादा हो रहा है तो अब की बार आप क्या करो, गेहूं मत बो, चने बो दो, गेहूं सा नहीं लगेगा, नहीं लगेगा, है ना। करते ऐसे ही, जैसे ज्यादा किसमें करते पता है आपको, ज्यादा अगर फसल चक्र अपना के अगर सबसे ज्यादा किसी को कंट्रोल किया जाता है दुनिया में, तो लो लैंड राइस में मोथा का कंट्रोल किया जाता है। लो लैंड राइस, वहां पर किसको कंट्रोल करते हैं, मोथा को। लो लैंड तो जानते होंगे भाई, क्या होता है लो लैंड राइस, पानी भर के धान की खेती की जाती है, पानी भरकर धान की खेती की जाती है। तो फसल चक्र द्वारा निम्न भूमि चावल में, लो लैंड राइस में मोथा कंट्रोल हो रहा है। चलो मोथा का नाम बताओ फटाफट, देखिए किसको याद है। <coughs> सॉरी, मोथा का नाम, मोथा, मोथा। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, बता दोगे मोथा। उसके बाद मल्चिंग से भी करते हैं भैया, मल्चिंग या साइप्रस रोटंडस, मैंने कहा था ना लास्ट तक पूरे याद हो जाएंगे जो लगातार क्लास ले रहे हैं। अब आ गया है मल्चिंग। मल्चिंग क्या होता है? खेत को ढकना, मल्चिंग मल्चिंग, खेत को ढकना, मल्चिंग, खेत को ढक देते हैं ना बापू, खेत को ढक देते हैं। किससे? घास फूस से, पॉलीथीन की सीट से, या फिर ना लकड़ी के बुरादे से, समटाइम ना मिट्टी से। लेकिन मिट्टी से ढकने की जरूरत नहीं है आपको, आप ऊपर ऊपर की मिट्टी को ऐसे कुरेद दीजिए, स्क्रेपिंग कर दीजिए, उसको कहते हैं डस्ट मल्चिंग। क्या बोलेंगे उसको? Dust mulching. तो ये भी कर सकते हैं आप, इससे ज्यादा कंट्रोल करते हैं दूब घास का। देखो मल्चिंग जो द्वारा जो है ना बहुवर्षीय खरपतवार, पेरिनियल weeds जो लंबे समय तक रहने वाले हैं, जैसे दूब घास, मर जाती है दूब घास, अरे क्या बात करूं, मरती नहीं दूब घास। जैसे हमारे घर पे ना कई बार बरसात के टाइम में घास खोद के लाते हैं, और घास खोद के लाके ना वो कहीं भी हम डाल देते हैं, मतलब उसके ढेर बना देते हैं, ढेर लगा देते हैं। बरसात बरसात में ना महिलाएं घास खोद खोद के उसका ढेर बढ़ा देती है। अब उस घास को जब वो जिस दिन खत्म होता है ना, उस दिन अगर हम उठाते हैं तो उसके नीचे की घास वास सब साफ हो जाती है, कुछ नहीं बचता, सब गल जाते हैं अंदर। तो मल्चिंग करने से, खेत को ढकने से भी कंट्रोल होती है तेरी दूब घास। दूब घास होती है कि नहीं होती? मानो मानो होती है कि नहीं होती? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, आप कहेंगे निश्चित रूप से होती है, राइट। चलिए बेटा, stale seed bed, stale seed bed, stale seed bed, stale seed bed सब करते हैं। आपको पता है आपके, आपके यहां खेती होती होंगी, मतलब होती होंगी खेती तो सब होती होंगी सभी के, कुछ ही बच्चे होंगे जो खेती जिनके नहीं होती है, है ना। और ये हो सकता है कि इरिगेशन वाली कम होती होगी, सिंचाई वाली कम होती होगी, बरसात वाले तो करते ही है, करते हैं ना भाई। तो अब जो इरिगेशन वाली होती है ना खेती, इरिगेटेड फार्मिंग, जहां पे मतलब पानी देते हैं, सिंचाई करते हैं, फंवारे क्यारियां म्यारियां चला बनाते हैं या फंवारे लगाते हैं, तो वो पता है क्या करते हैं, वो पहले ना प्री इरिगेशन करते हैं, प्री इरिगेशन करते हैं, मतलब हाँ जब फसल बोनी है उससे थोड़े दिनों पहले ना एक सिंचाई कर देते हैं। वो सिंचाई करने से ना पड़ाव, हमारे यहाँ उसको बोलते हैं पड़ाव कर दियो भाई, बोला भाई कौन करियो, बोला कर दियो के, बोला कौन नहीं करियो, पड़ाव, पलेवा, हिंदी में उसको प्री, मतलब इंग्लिश में प्री इरिगेशन कहते हैं, हिंदी में पलेवा कहते हैं। तो उस पलेवा से क्या होता है, खरपतवार उग जाते हैं। बस फसल की बुआई से पहले पलेवा करके प्री इरिगेशन करके, हाँ प्री इरिगेशन बोलते हैं इंग्लिश में, प्री इरिगेशन बुआई से पहले पानी देके खरपतवारों को उगाया जाता है, फिर उनको गहरी जुताई करके या उसके ऊपर ना हल चला के उनको नष्ट कर जाता है। यही है स्टेल सीड बेड, यही है स्टेल सीड बेड, यही है स्टेल सीड बेड, यही है स्टेल सीड बेड। पहले तो पानी देवो खरपतवार उग जावेंगे, पहले तो पानी देवो खरपतवार उग जाएंगे, फिर उनको कर दो नष्ट, बो दो फसल रे, बो दो फसल। This is stale seed bed, stale seed bed. फसल की बुआई से पहले प्री इरिगेशन करके खरपतवारों को उगाया जाता है, फिर उनको नष्ट कर दिया जाता है, उनकी हत्या कर दी जाती है। राइट है, याद हो रहा है टेक्निकल टर्म?
किसको लगता है टेक्निकल टर्म याद हो गया उसको? प्री इरिगेशन करके खरपतवारों को उगते ही उनको नष्ट कर देते हैं, उसके बाद फिर फसल की बुआई कर दी जाती है। Stale seed bed, stale seed bed, stale seed bed. अंधी गुड़ाई, अंधी गुड़ाई, ब्लाइंड होइंग, ब्लाइंड होइंग। अंधी गुड़ाई में ना इंसान, आदमी, मतलब आदमी, आदमी वो क्या करता है, वो ना अंधा होके लग जाता है। अंधा का मतलब उसको दिखता, मतलब उसको परवाह नहीं होती है कि फसल कट रही है उसकी, है ना, खरपतवार कट रहा है, बस कर देता हो तो हल चला देता उस पर, या खुद ही कर देता लग के खुरपी फावड़े लेके लगा हुआ है, इसलिए परवाह नहीं करता, इसलिए परवाह नहीं करता। अंधी गुड़ाई का नाम अंधी गुड़ाई क्यों पड़ा? गुड़ाई तो जानते हो, खुरपी लेके अगर आप खेत में चला रहे हो दैट इज गुड़ाई। गुड़ाई और निराई अलग अलग होती है। अरे हाँ, अलग अलग होती है बेटा, होइंग एंड वीडिंग अलग अलग होती है, ठीक है। निराई तो क्या होती है, निराई किसे कहते हैं? निराई खरपतवारों को नष्ट करने के लिए आप कुछ भी कर रहे हैं। गुड़ाई क्या होती है? गुड़ाई का मतलब आप उसको ना हल चला के उसके अंदर थोड़ी एरेशन बढ़ा रहे हैं। तो अपन क्या करते हैं, खुरपी लेके दोनों ही काम हो जाते हैं, खरपतवार भी नष्ट हो गया, थोड़ा हवा भी बढ़ गई मिट्टी में, एरेशन भी हो गया, ऐसे भी हो गया, दोनों काम हो जाते हैं। तो अगर आपने फसल की बुआई तो कर दी, फसल की बुआई तो कर दी दोस्त, लेकिन फसल अभी उगी नहीं है, तो फसल की बुआई के बाद अंकुरण से पहले, बुआई तो कर दी, अभी तो उगी ही नहीं है, तो आप चाहे जैसे करो ना, अंधे होके लग जाओ, कहीं से कुछ भी चलाओ, क्योंकि फसल तो अभी उगी नहीं है। तो फसल की बुआई के बाद, बुआई के बाद, बुआई के बाद, फसल के बुआई के बाद वह अंकुरण से पहले की जाने वाली गुड़ाई, गुड़ाई कहलावे अंधीर गुड़ाई। अंकुरण के, अंकुरण मत होने दो, अंकुरण हो गया तो फिर अंधी, मतलब ये तो सिंपल हो गया ना। अंधी बोले तो परवाह ही नहीं करते, आंखें बंद करके लग जाते हैं, क्योंकि फसल तो उगी ही नहीं अभी, अभी तो फसल तो उगी ही नहीं, तो फसल की बुआई तो हो जाएगी लेकिन उगी नहीं अभी, इसलिए नीचे पड़े बीज तो नुकसान तो होगा ही नहीं। तो फसल की बुआई के बाद और अंकुरण से पहले जो भी गुड़ाई करेंगे that will be blind hoeing, blind hoeing, blind hoeing, blind hoeing, blind hoeing. बोलो, दिस इज ब्लाइंड होइंग। फसल तो बो तो दी, सोइंग तो कर दी, लेकिन अभी उगी ना है, उससे पहले करते हैं blind hoeing, blind hoeing, blind hoeing. चल रहा है भाई? इसको देख के किसी को कुछ याद आ रहा हो? इस डायग्राम को देख के किसी बच्चे को कुछ याद आ रहा हो? ब्लाइंड होइंग तो पक्की याद कर लेना, फसल की बुआई के तो बाद लेकिन अंकुरण से पहले की जाने वाली गुड़ाई, गुड़ाई और रब्बा अंधी गुड़ाई। ये मल्चिंग है, इसका नाम है solar solarisation, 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 solar solarisation या सोलराइजेशन। हाँ, मल्चिंग भी हो सकती है, मैंने गलत नहीं बताया, मल्चिंग भी हो सकती है, इसको देख के तो मल्चिंग भी हो सकता है, सही कह रहे हो आप। मल्चिंग में पॉलीथीन काम में लेते हैं, घास फूस काम में लेते हैं, समटाइम ना सॉ डस्ट, लकड़ी का बुरादा लेते हैं, but this is solarisation. Solarisation में क्या करते हैं, पतली, कौन सी तली, पतली, कौन सी तली, प तली है ना, पतली और पारदर्शी। पारदर्शी बोले तो, पारदर्शी बोले तो ट्रांसपेरेंट, तो कुड़ क्या, हम्म, पतली और पारदर्शी पॉलीथीन। ये पारदर्शी क्वेश्चन है कि सोलराइजेशन में, सोलराइजेशन में जो पॉलीथीन की सीट लेते हैं, पॉलीथीन की सीट लेते हैं, वो पारदर्शी होती है या अपारदर्शी होती है? तो answer will be transparent, transparent. तो पतली होती है, इसके अलावा पारदर्शी पॉलीथीन की सीट होती है। पारदर्शी शब्द मोस्ट है इसमें, आपको एग्जाम में पूछा जा सकता है कि पारदर्शी, अपारदर्शी या फिर मध्यम पारदर्शी। तो पारदर्शी सीट लेते हैं बेटा, उसे खाली खेत को ढक देते हैं, खाली खेत को ढक देते हैं और ढकने से 5 से 10 सेंट-, डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान खेत का बढ़ जाता है, का बढ़ जाता है। तो पतली व पतली और पारदर्शी पॉलीथीन सीट से खाली खेत को ढक के और सामान्य से 5 से 10 डिग्री सेंटीग्रेड तक तापमान को बढ़ा दिया जाता है, राइट। लेकिन एक खरपतवार का ये कुछ नहीं बिगाड़ सकती, वो फिर मोस्ट क्वेश्चन हो गया। एक खरपतवार है जिसका सोलराइजेशन से कोई नुकसान नहीं होता, सेंजी सेंजी रे मेली लोटस सेंजी, मेलीलोटस इंडिका है ना, सेंजी, सेंजी का कुछ नहीं बिगाड़ सकता तेरा सोलराइजेशन। सेंजी नाम सुना किसी ने? सेंजी नहीं सुना होगा। सेंजी बेटा दलहनी खरपतवार है, मैंने पढ़ा दिया आपको, Melilotus indica, Melilotus indica, Melilotus एक जाति, एक दो जाति और है। तो मेलीलोटस या सेंजी का कुछ नहीं बिगाड़ता तेरा सोलराइजेशन। ये क्वेश्चन है कि सोलराइजेशन से हानि नहीं होती, आंसर विल बी सेंजी। सेंजी, सेज नहीं रहे, सेज अलग होता है बेटा। अब चलेगा सबसे खतरनाक, बोले तो chemical control, chemical control, chemical control, chemical control.
सबसे खतरनाक, सबसे नुकसानदायक, सबसे बकवास, लेकिन मजबूरी है केमिकल का यूज करना। बाकी तो ये कोई ज्यादा मतलब अच्छी चीज नहीं है बेटा, केमिकल तो बहुत खतरनाक होते हैं, हमारे फूड में आ जाते हैं, हमारे ना भोजन पे आ जाते हैं, भोजन में आ जाते हैं, राइट। चलिए, रासायनिक खरपतवार नियंत्रण, तो केमिकल्स लेवेंगे ना बापू, मिल गए होंगे ना बापू। तो देखो हर्बिसाइड शुरू कर देते हैं। हर्बिसाइड जो है ना बेटा, हर्बिसाइड वो हर्ब्स को मारता है। ये साइड सी I D word लगता है, जिसको मारता है उसी के लिए सी I D लगा देते हैं। जैसे C I D, C I D E, side, S I D नहीं आता है, सी I D, S I D आता है। जैसे मैंने लगा दिया यहां पर हर्बी, तो नाम क्या हो गया? साक नासी, क्योंकि हर्ब क्या होती है? साक। हर्ब क्या होती है? साक। हो गया। उसके बाद में मान लो कभी आपने यहां पर वर्ड यूज कर दिया वीडी, तो वीडी साइड खरपतवार नासी। भाई साक ज-, अलग टर्म हो गया, साक में तो फसल वसल सबको कोई भी प्लांट जाएगा। अगर आपने स्पेशली वीडीसाइड वर्ड यूज कर दिया तो फिर वो सबको नहीं मारेगा, केवल weeds को मारेगा। और ये थोड़ा सा इंपॉसिबल वाली चीज है भाई। इंसेक्ट को मारना हो तो, तो उसका नाम हो जाएगा इन-, इंसेक्टिसाइड। इंसेक्ट को मारे इंसेक्टिसाइड, साक को मारे हर्बिसाइड, खरपतवार को मारे वीडीसाइड। ऐसे होता है। ऐसे रोडेंट्स, किसी ने नाम सुना हो रोडेंट्स? रोडेंट कहते हैं चूहे को, गिलहरी को, जो कुतरने का काम करते हैं, कुतरने का, कुतर, चूहा, गिलहरी, स्क्विरल, माउस, ये वाले माइस, माउस है ना, ये रेट, इनको मारने के लिए जो केमिकल्स यूज करते हैं ना दोस्त, उनके लिए वर्ड यूज करते हैं रोडेंटिसाइड। तो रोडेंट्स को मारे रोडेंटिसाइड, हर्ब को मारे हर्बिसाइड, वीड को मारे वीडीसाइड, इंसेक्ट को मारे इंसेक्टिसाइड। निमेटोड मारने हो तो निमेटोड को मारे निमेटिसाइड, सूत्रकृमि मारना हो तो निमेटिसाइड, फंजाई मारना हो फंजाई कवक, फंजाई मारना हो तो फंजीसाइड, तो फंजाई को मारे फंजीसाइड। कभी बैक्टीरिया को मारना हो तो बैक्टीरियासाइड।
बैक्टीरिया साइड, बैक्टीरिया साइड। तो सबके अपने अपने नाम है, जिसको मारते हैं ना, डक्के रख दे, डक्कर या अभी रुक जाए, मैं ले लूंगा बाद के में हो गया। ऐसे बहुत आते हैं, तो मैंने कुछ ही लिए, बैक्टीरिया साइड है ना, आपके ये मोलस की साइड, मोलस्का को मारे मोलस की साइड, मोलस्का को मारे, मो-, मोलस्का जानते हो, घोंगा, स्नेल, स्लग, इनको मारने के लिए। तो ऐसे साइड आते हैं खूब सारे। तो साइड वर्ड तो मारने के लिए आता है, बाकी किसको मार रहे हैं? तो ये जो हर्बिसाइड वर्ड है ना बेटा, ये लेटिन भाषा से आया हुआ है, लेटिन भाषा से। दो शब्द है इसमें, एक तो हर्बा, हर्बा बोले तो प्लांट, हर्ब बोले तो साग, प्लांट, और सीड्रे बोले तो मारना। तो Latin Latin herbicide, Latin Latin herbicide. Herbicide is a Latin word. Here two terms in, uh, uh, there's two words in the herbicide. One is your herba, second one is your cedre. Herba बोले तो प्लांट, पादप, और सीड्रे बोले तो साइड, सीड्रे मारने वाला। सबसे पहले खोजा गया खरपतवार नाशी, first discovered herbicide two four D, two four D, two four D. But सबसे पहले जब टू फोर डी खोजा गया था ना बेटा, तो उसको खरपतवार नाशी के रूप में यूज नहीं किया गया, एज ए वीडीसाइड यूज नहीं किया गया। आप जानते हैं ऑक्सीन है, डू यू नो ऑक्सीन है, तो इसको ऑक्सीन की तरह काम में लेते थे पहले शुरू शुरू में। तो इसकी डिस्कवरी जो हुई थी, सबसे पहले डिस्कवर्ड, अ, जो हर्बिसाइड है वो टू फोर डी है। टू फोर डी को खोजा किसने? तो खोजा ही खोजा हिचकॉक जिमरमैन, खोजा ही खोजा हिचकॉक जिमरमैन, खोजा ही खोजा हिचकॉक जिमरमैन, 1940। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। लेकिन उस जमाने में इसको कैसे यूज करते थे? As a plant hormone, auxin के रूप में। भाई ये आमीन लेती का फलों को मीठा भी बनाता है, फलों को मीठा बनाता है, कईयों में फल लाता है, कईयों में फूलों को गिराता है, कईयों में फूल लाता है, ऐसे भी करते थे पहले, अभी भी करते हैं। अरे हद कर दिया आपने, ऑक्सीन नहीं है क्या? I A auxin, I B A auxin, N, N A auxin, two four D auxin, two four five D auxin. तो ये उस समय ना शुरू शुरू में इसको वीडी साइड के रूप में या आरबी साइड के रूप में यूज नहीं किया गया। हाँ, two four dichlorophenoxy acetic acid, नाम क्या होता है इसका? Two four dichlorophenoxy acetic acid, two four dichlorophenoxy acetic acid. तो उस समय इसको ऑक्सीन के रूप में या यूं कहे कि प्लांट हार्मोन के रूप में यूज किया गया था 1940 में। अब किसने बताया कि ये खरपतवारों को भी मार देता है? तो दो वैज्ञानिक यहां पर आते हैं, हेमर और टर्की।
हेमर और टर्की। तो Hamer and Turkey was the first scientist who reported that 2,4-D is herbicide also. किसने कहा कि ये तो खरपतवारों को मार रही है, आज तक तो आप इसको प्लांट हार्मोन के रूप में यूज कर रहे हो, ये तो खरपतवारों को भी सलटा रही है। तो ये बताने वाले वैज्ञानिक थे हेमर और टर्की, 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 हेमर और टर्की। हो गया हेमर और टर्की। भारत में 2,4-D को सबसे पहले टेस्ट किया गया था 1946। In India it was first tested in 1946। Hindustan में इसको पहली बार परीक्षण किया गया था 1946। देख ले आ गई 2,4-D Hindustan. 1946 was the year when 2,4-D was introduced in the India. 1970 का वो दिन मुझे आज भी याद है। अब मजाक कर रहा हूं, 1970 में तो पुरखे भी नहीं जन्मे होंगे। 1947, 1947, अरे सॉरी, 1970, 1970, 1970 में ना एक अमेरिका का और वियतनाम, अमेरिका और वियतनाम वार हुआ था बेटा। अमेरिका और वियतनाम वार, मतलब उसको बोलते हैं वियतनाम वार है, यूं कह दो आप तो वियतनाम है, वियतनाम युद्ध, युद्ध। तो 1970 में वियतनाम वार के दौरान, at the time of Vietnam war, America first used Agent Orange. कितना इंपॉर्टेंट है पता है आपको? जितनी मैंने पेन की साइज ली है, वेरी वेरी मोस्ट बेटा। Agent Orange, Agent Orange already मैं प्लांट हार्मोन्स में इसको बहुत डिटेल से पढ़ा चुका हूं, प्लांट हार्मोन्स में बहुत डिटेल से पढ़ा चुका हूं एजेंट ऑरेंज को। एजेंट ऑरेंज के बारे में मैंने बताया था कि वियतनाम वार के टाइम पर, हाँ सैनिकों को पकड़ने के लिए मैंने बताया था, वियतनाम वार के टाइम पर सैनिक जो थे ना, वो वियतनाम के सैनिक जंगलों में छिप गए, तो वो ऊपर से दिखते नहीं थे, यान या ड्रोन वगैरह आते हैं तो उनको दिखते नहीं थे वो। तो उन्होंने कहा अमेरिका तो बहुत इंटेलिजेंट है, सुपर सुपर इंटेलिजेंट है, उन्होंने कहा कोई बात नहीं, जंगल नष्ट कर देते हैं, अपना क्या, अपने को तो नष्ट करना है, जंगल कर देते हैं। तो अमेरिका क्या करता है, वहां पर एक एजेंट ऑरेंज बनाता है, और एजेंट ऑरेंज के लिए क्या करता है वो, दो चीजों को मिक्स करता है, एक तो two four D plus two four five T, इन दोनों को मिक्स किया जाता है एक साथ, इन दोनों को मिलाया जाता है और फिर बनाया जाता है एजेंट ऑरेंज, एजेंट ऑरेंज। अच्छा दूसरा भाई कलर वलर में दिक्कत आ रही है, ये कलर ये दिखता नहीं होगा, कोई बात नहीं, मैं, मैं इसे लिख दूं, ये, ये वाला कलर नहीं दिख रहा होगा, कोई बात नहीं बेटा। एजेंट ऑरेंज, क्या नाम था इसका? एजेंट ऑरेंज। एजेंट ऑरेंज के रूप में किस किस को यूज किया गया था? Two four D, two four five T दोनों को मिला के agent orange, two four D, two four five T दोनों को मिला के एजेंट ऑरेंज। इसके डबल फायदे हुए, देखो क्या क्या फायदे हुए। एक तो जंगल नेस्ट हो गया, सैनिक दिखने लगे, जंगल नेस्ट हो गया, सैनिक दिखने लगे, एक फायदा। दूसरा फायदा क्या हुआ, ये दोनों मिलके ना एजेंट ऑरेंज के रूप में दोनों को मिलाया गया, टू फोर डी और टू फोर फाइव टी को, ये दोनों एक जैसे होते हैं। इसका नाम होता है two four di chlorophenoxy acetic acid, इसका नाम होता है ट्राई हो जाएगा बस, two four five tri chlorophenoxy acetic acid. हो गया भाई, हो गया बेटा। मम्मी होगी ना घर पे? नहीं है मम्मी, नहीं है मम्मी होगी बेटा घर पे। तो दो फायदे हो गए, एक तो जंगल नेस्ट, जंगल हो गए नेस्ट, और दूसरा क्या हुआ, इसने कैंसर भी कर दिया। उन आर्मी जो मारना था ना जिनको, ये कैंसर भी कर रहा था। अब इसका नाम एजेंट ऑरेंज क्यों पड़ा जी? एजेंट ऑरेंज इसलिए पड़ा क्योंकि जिन, जो, जिन डिब्बों में इनको पैक किया गया था ना बेटा, पैक किया गया था उसके ऑरेंज रंग की धारियां थी, ऑरेंज रंग की स्ट्रिप्स थी। तो अमेरिका ने वो ऑरेंज रंग की धारियों का जो डिब्बे में पैक किया था उसके नाम से इसका नाम ही क्या हो गया था उस समय, एजेंट ऑरेंज। जैसे एजेंट नहीं होते भाई, एजेंट पकड़ने वाले, करने वाले, ये जो है ना गुप्त चीजों को लाने वाले, तो ये भी एक एजेंट था, ये भी एक एजेंट था, तो इसको नाम दे दिया गया एजेंट ऑरेंज। अब एजेंट नहीं होते क्या एजेंट, गुप्तचरों को नहीं बोलते क्या एजेंट भाई ये काम करके लाओ, उस, उस देश से ये पता लगाओ कि वो कहाँ कहाँ सैनिक है उनके, तो ऐसे था वो, राइट है। तो यहां पर हम लोग आज इसको रखेंगे, उसके बाद कल हम लोग ना शाकनाशियों का क्लासिफिकेशन लेंगे, शाकनाशियों का क्लासिफिकेशन लेंगे एक दो दिन मतलब कल शायद क्लासिफिकेशन हो जाए तो दो या दो एक तीन एक क्लास में इसको पूरा करेंगे। लेकिन इतना मैं आपको बिलीव करवाता हूं कि क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा भाई, कोई बिल्कुल ही यूं हो गया है ना, कोई अगले को भाई नहीं बाहर से ही देना है तो बात अलग है, बाकी तो बेटा अगर आप कंटिन्यू क्लास ले रहे हैं तो क्वेश्चन बाहर से नहीं आएगा। न केवल क्वेश्चन आएगा बल्कि आपको लाइफ टाइम के लिए काम में भी आएंगे, क्योंकि जिस नौकरी में आप जा रहे हैं ना वहां पर ये चीजें आपको आना भी जरूरी है। चाहे आप JET ICAR BHU के तो वहां फिर काम आएंगे, अगर आप सुपरवाइजर बनने वाले हैं तो फिर काम आएंगे। ठीक है दोस्त, तो अभी थोड़ी देर में वापस मिलते हैं एक घंटे बाद में हॉर्टिकल्चर के साथ। तब तक के लिए सभी को, जरूरी नहीं हॉर्टिकल्चर हो सकता आज हॉर्टी रोक दी जाए क्योंकि मुझे थोड़ा काम है, हॉर्टिकल्चर रोक भी दी जा सकती है तो फिर कोई बात नहीं, हॉर्टी की जगह आपकी पहले पेडी भी हो सकती है, धान वाली फसल भी हो सकती है। ठीक है दोस्त, तो बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय राजधानी, सत श्री अकाल, सब्बा खैर, वाहे गुरु दी फतेह, खुदा हाफिज, अल्लाह हाफिज, राम राम साहब।
Agriculture में है शानदार करियर और Agriculture मतलब राजधानी फाउंडा PACHKODIA JAIPUR राजस्थान।
Agriculture में राजस्थान ही नहीं नॉर्थ इंडिया का किंग कौन, फैसला आप करें।
राजधानी फाउंडा ने इस साल दी है ICAR में हिंदुस्तान की कैटेगरी की आठवीं रैंक और सामान्य वर्ग की साठवीं रैंक। राजस्थान JET 2020 में टॉप 10 में से 8 विद्यार्थी, टॉप 50 में 22 विद्यार्थी राजधानी फाउंडा PACHKODIA के। बिना JET सीधे प्रवेश 2019 में राजस्थान की तिरसठ परसेंट सीटों पर RAJDHANIAN ने किया कब्जा। जहां 90% बच्चे कर रहे हैं बारहवीं के बाद तैयारी में एक दो साल खराब, वहीं RAJDHANIAN मचा रहे धूम। बारहवीं के साथ ही JET 2020 में 480 में से निशांत यादव ने प्राप्त किए 408 नंबर, यश शर्मा ने तीन सौ चौरानवे नंबर। इस वर्ष इंस्पायर अवार्ड के रूप में मिलने वाली है दो करोड़ साठ लाख रुपए की स्कॉलरशिप। कक्षा 12 के परिणाम में सत्तानवे प्रतिशत या अधिक एक विद्यार्थी, पिचानवे प्रतिशत या अधिक तीन विद्यार्थी, चौरानवे प्रतिशत या अधिक सात विद्यार्थी, तिरानवे प्रतिशत या अधिक ग्यारह विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक चालीस विद्यार्थी, और वो भी ओवरऑल ऑप्शनल सब्जेक्ट में सौ प्रतिशत लाने वाले दो विद्यार्थी, निन्यानवे प्रतिशत या ज्यादा लाने वाले तीन विद्यार्थी, सत्तानवे प्रतिशत या अधिक लाने वाले उन्नीस विद्यार्थी, नब्बे प्रतिशत या अधिक लाने वाले एक सौ तिरसठ विद्यार्थी।
दसवीं से बारहवीं साइंस व Agriculture में
अजय कुमार मीणा ने की उनचालीस परसेंट की रिकॉर्ड वृद्धि, रिंकू यादव ने की सैंतीस परसेंट की वृद्धि, नरेश पाटीदार ने छत्तीस परसेंट की वृद्धि। प्रकृति की गोद में 10 बीघा में फैला विशाल कैंपस, आधुनिक सुख सुविधा से युक्त separate girls and boys hostels. Rajdhani education group Pachkodia YouTube channel व मोबाइल ऐप पर रोजाना ऑनलाइन क्लासेस भी। ICAR, JET, BHU, agriculture supervisor, eleven twelfth class के ऑनलाइन कोर्सेज भी उपलब्ध। ग्यारहवीं बारहवीं के साथ और इसके बाद भी ICAR, JET, BHU की क्लासेज उपलब्ध।
RAJDHANI EDUCATIONAL GROUP Pachkode JAIPUR में शामिल है राजधानी साइंस धारा for preparation of NEET JEE, Rajdhani Founder for preparation of ICAR JET BHU, Rajdhani public senior secondary school for all academic classes, Rajdhani girls and boys hostel with modern facilities और रेजिडेंशियल ब्लॉक। साथ ही विजिट करें W W W dot Rajdhani group dot in. Helpline number nine three one four one three zero one three zero, call nine double zero one double zero one three.